नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के ग्रामीण व जनजातीय इलाकों में कनेक्टिविटी बढ़ाने को लेकर Cm Hemant सोरेन ने अफसरों को दिए निर्देश। मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना को लेकर Cm Hemant सोरेन ने परिवहन विभाग की उच्च स्तरीय बैठक की। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के ग्रामीण और सुदूर जनजातीय क्षेत्रों में सड़क परिवहन और आवागमन व्यवस्था को मजबूत करना हमारी प्राथमिकता है। उन्होंने अधिकारियों से कहा कि अस्पताल, विद्यालय, महाविद्यालय, साप्ताहिक काट, स्थानीय बाजार और रेलवे स्टेशन जैसे सार्वजनिक स्थलों को ध्यान में रखकर रूट का निर्धारण करें। ग्रामीण कनेक्टिविटी को मजबूत करने पर सरकार का विशेष जोर है। राज्य के ग्रामीण और सुदूर जनजातीय क्षेत्रों में सड़क परिवहन और आवागमन व्यवस्था को बेहतर बनाना सरकार की प्राथमिकता है। इस कड़ी में ग्रामीण क्षेत्रों को प्रखंड, अनुमंडल और जिला मुख्यालय से जोड़ने के लिए मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना शुरू किया जाना है, ताकि दूर दराज के गांवों में रहने वाले लोगों को सुलभ परिवहन व्यवस्था उपलब्ध हो सके। बाबूलाल मरांडी ने नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी को दी बधाई। 18 अक्टूबर को Ranchi में होगा भव्य स्वागत। नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी बुधवार 18 अक्टूबर को Ranchi स्थित बीजेपी प्रदेश कार्यालय पहुंचेंगे, जहां उनका पार्टी पदाधिकारियों द्वारा भव्य स्वागत किया जाएगा। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने अमर कुमार बाउरी को झारखंड विधानसभा सचिवालय द्वारा नेता प्रतिपक्ष की मान्यता प्रदान किए जाने पर बधाई एवं शुभकामनाएं दी है। आपको बता दें कि अमर बाउरी छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सांगठनिक प्रवास पर हैं। वे 18 अक्टूबर की शाम 4 बजे सेवा विमान से Ranchi हवाई अड्डा पर पहुंचेंगे। जैक बोर्ड इंटर परीक्षा के लिए शुरू किया गया रजिस्ट्रेशन। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने शैक्षणिक वर्ष 2023 से 25 के लिए इंटर की परीक्षा में नियमित व स्वतंत्र रूप से शामिल होने के लिए विद्यार्थियों के रजिस्ट्रेशन व ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि घोषित कर दी है। रजिस्ट्रेशन फॉर्म आज 17 अक्टूबर से भरा जाएगा। इसकी अंतिम तिथि 16 नवंबर है, जबकि लेट फाइन के साथ 19 नवंबर से 30 नवंबर तक फॉर्म भरा जाएगा। इसके लिए जैक की अधिकृत website J S C dot jharkhand dot G O V dot in पर जाकर स्कूल के माध्यम से फॉर्म ऑनलाइन भरना होगा। परिषद ने इससे संबंधित विस्तृत जानकारी अपनी वेबसाइट पर अप अपलोड कर दी है। झारखंड में अब मिड डे मील में हर बुधवार मिलेंगे मड़ुआ के व्यंजन। बच्चे बताएंगे क्या खाना है, लड्डू या हलवा। झारखंड के सरकारी स्कूलों में बच्चों को मध्याह्न भोजन में अतिरिक्त पोषाहार के तहत बच्चों को बुधवार को मड़ुआ का हलवा या लड्डू दिया जाएगा। झारखंड राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण द्वारा इस संबंध में पत्र जारी किया गया है। प्राधिकरण द्वारा जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि सप्ताह में बुधवार को मड़ुआ का हलवा या लड्डू दिया जाए। बुधवार को विद्यालय में अवकाश रहने की स्थिति में यह व्यंजन अगले कार्य दिवस पर देने को कहा गया है। बच्चों को मड़ुआ का हलवा या लड्डू दोनों में से क्या दिया जाए, इसका निर्णय विद्यालय स्तर पर बच्चों की पसंद के आधार पर लिया जाएगा।
Jharkhand में मौसम ने ली करवट, Ranchi समेत इन इलाकों में बारिश, वज्रपात की आशंका, येलो अलर्ट भी जारी। Jharkhand की राजधानी Ranchi के कई इलाकों में मंगलवार की शाम को रिमझिम बारिश हुई, कुछ इलाकों में हवाएं भी चली। इससे मौसम का मिजाज बदला बदला सा दिखा। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में Ranchi, रामगढ़, गुमला, सिमडेगा व बोकारो में कुछ घंटों में गरज के साथ हल्के दर्जे की बारिश होने की भी आशंका जताई है। बारिश के दौरान वज्रपात की भी आशंका व्यक्त की गई है। इसे लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इधर 22 व 23 अक्टूबर को राज्य में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। राजधानी Ranchi में हरी सब्जियां फिर हुई महंगी, नया आलू की कीमत तीस रुपया। हरी सब्जियों के दाम में आई तेजी से लोग परेशान हो गए हैं। इन दिनों कोई भी सब्जी 10 से 15 रुपए पाव से नीचे नहीं बिक रही है, जबकि अमूमन इस माह में सब्जियों की कीमत 30 से 40 रुपए किलो के आसपास तक ही जाती थी। सब्जी उत्पादक किसान सम्राट साहू ने कहा कि भादो और आश्विन माह के शुरुआती दौर में हुई बारिश से सब्जियों की खेती को नुकसान पहुंचा था। खेतों में पानी जम जाने के कारण सब्जियों के लत्तर व पौधे जल गए थे। Ranchi में अब हो सकेगा कैंसर के मरीजों का फ्री इलाज। दुर्गा पूजा के बाद इस अस्पताल में शुरू होगी सर्विस। Jharkhand में Ranchi पहला जिला होगा जहां के सदर अस्पताल में कैंसर विशेषज्ञ डॉक्टर मरीजों का इलाज करेंगे। कैंसर मरीजों के लिए यह बड़ी बात है कि अब जिला मुख्यालय में ही कैंसर मरीजों का मुफ्त इलाज हो पाएगा। जिला में कैंसर के इलाज के लिए डॉक्टर नहीं होने के कारण पहले इलाज नहीं हो पाता था। अस्पताल के पांचवें तले पर डेडिकेटेड कैंसर वार्ड होगा। यहाँ कैंसर के मरीज का डे केयर के साथ ही मेडिकल, सर्जिकल ऑन्कोलॉजी के साथ ही एक ही छत के नीचे उपचार होगा। जिस बीमारी के कारण का पता विलोर के डॉक्टर भी नहीं लगा पाए, उसकी खोज में जुटा Ranchi का रिम्स अस्पताल। Ranchi राज्य के वैसे 20 मरीजों की जांच रिम्स का जेनेटिक एंड जीनोम्स विभाग कर रहा है, जिसकी बीमारी के कारणों का पता डॉक्टर नहीं लगा पा रहे हैं। इसमें सीएमसी वेलोर गई चार साल की बच्ची भी शामिल है। बच्ची के सैंपल की भी होल एक्सोम सीक्वेंसिंग की जांच की जा रही है। सीएमसी वेलोर में शिशु विभाग के डॉक्टर ने बच्ची को यह कहते हुए रिम्स रेफर किया है कि वहां होल एक्सोम सीक्वेंसिंग जांच की सुविधा है। इसके बाद बच्ची की जांच हो रही है। उम्मीद है कि बच्ची समेत सभी 20 मरीजों की बीमारी का पता बुधवार तक चल जाएगा। ट्रैफिक जाम से मिलेगी निजात, आपस में जुटेंगे कांटा टोली और सिरम टोली फ्लाईओवर। कांटा टोली फ्लाईओवर और सिरम टोली फ्लाईओवर आपस में जोड़े जाएंगे। इसके लिए योजना बना ली गई है। इस योजना को प्राधिकृत समिति ने स्वीकृति भी दे दी है। अब मंत्रिपरिषद की बैठक में योजना की स्वीकृति ली जाएगी। वहां से स्वीकृति होने के बाद इसके क्रियान्वयन की दिशा में कार्रवाई कर दी जाएगी।
Women's Asian hockey champions trophy 2023 को लेकर Cm Hemant सोरेन ने की हाई लेवल मीटिंग, बोले भव्य हो आयोजन। Cm Hemant सोरेन ने मंगलवार को Jharkhand मंत्रालय में अधिकारियों के साथ Jharkhand की मेजबानी में 27 अक्टूबर से 5 नवंबर तक आयोजित होने वाले women's Asian hockey champions trophy 2023 की तैयारियों को लेकर उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। इसमें उन्होंने कहा कि हॉकी चैंपियनशिप का भव्य आयोजन राज्य सरकार की प्राथमिकता है। Cm Hemant सोरेन ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि इसे लेकर पूरी तैयारी रखे, सुविधाओं में कोई कमी ना रहे। Women's Asian hockey champions trophy 2023 का भव्य आयोजन राज्य सरकार की प्राथमिकताओं में शामिल है। रिम्स के कायाकल्प के लिए निकला 1400 करोड़ का टेंडर रद्द, सुपर स्पेशलिटी विंग समेत इन भवनों का होना था निर्माण। Jharkhand के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में करीब 1400 करोड़ की लागत से बनने वाले चार नए भवनों का टेंडर रद्द कर दिया गया है। इसके साथ ही क्षेत्रीय नेत्र संस्थान के बचे हुए सिविल वर्क के लिए निकाले गए टेंडर को भी रद्द कर दिया गया है। Jharkhand राज्य भवन निर्माण निगम की ओर से रिम्स में चार नए भवनों और एक पुराने भवन के निर्माण के कार्य को पूरा करने के लिए 18 सितंबर को टेंडर निकाला गया था। इस टेंडर के जरिए रिम्स में नया indoor patient department, OPD complex, mother and child health और सुपर स्पेशलिटी विंग का निर्माण किया जाना था। जानकारी के अनुसार इस टेंडर को बिना वित्तीय सहमति लिए ही निकाला गया था, जिस कारण इसे रद्द कर दिया गया है। हालांकि रिम्स निदेशक डॉक्टर राजीव गुप्ता बताते हैं कि इंडोर और ओपीडी के लिए जगह अभी तक चिन्हित नहीं हो पाई है। अभी ट्रामा सेंटर के पीछे की जगह पर चर्चा हो रही है, लेकिन इस पर पूरी सहमति नहीं बन पाई है। स्वास्थ्य विभाग से नाराज Cm Hemant सोरेन का सख्त निर्देश। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने स्वास्थ्य विभाग के पदाधिकारियों को हर हाल में 108 एम्बुलेंस सेवा में 15 नवंबर तक सुधार करने को कहा है। मंगलवार को प्रोजेक्ट भवन में स्वास्थ्य की समीक्षा के क्रम में उन्होंने नाराजगी प्रकट करते हुए कहा कि 108 एम्बुलेंस सेवा में लगातार शिकायतें मिल रही है। मुख्यमंत्री ने बैठक में कहा कि 15 नवंबर तक सभी एम्बुलेंस पूरी तरह क्रियाशील होनी चाहिए। यदि एम्बुलेंस सेवाओं में लापरवाही पाई गई तो संबंधित लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि हर हाल में चिकित्सा व्यवस्था को दुरुस्त करें, इसमें संवेदनहीनता किसी भी स्थिति में क्षमा योग्य नहीं होगा। बता दें कि हाल ही में एक दुर्घटना के दौरान स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता द्वारा बुलाने पर भी 108 एम्बुलेंस सेवा नहीं पहुंची थी। दुर्घटना में घायल व्यक्ति के समय पर अस्पताल नहीं पहुंचने से उसकी मौत हो गई थी। Jharkhand में बंद है उपभोक्ता से जुड़े मामलों की सुनवाई, प्रभारी अध्यक्ष ने कहा फोरम के पास नहीं है संसाधन।
आम उपभोक्ता के साथ होने वाले धोखाधड़ी के खिलाफ देश में बना उपभोक्ता संरक्षण कानून झारखंड में दम तोड़ने लगा है। हालात यह है कि राज्य स्तर से लेकर सभी जिलों में उपभोक्ता के अधिकार को संरक्षित करने के लिए कंज्यूमर कोर्ट है, मगर इन न्यायालयों में चेयरमैन और सदस्यों के अभाव की वजह से सुनवाई प्रभावित है। राज्य उपभोक्ता आयोग से लेकर राज्य के 24 में से 5 ऐसे जिले हैं जहां अध्यक्ष और सदस्यों के पद खाली हैं। स्वाभाविक रूप से इन न्यायालयों में सुनवाई नहीं होने से यहां दाखिल याचिका कार्यालय का शोभा बढ़ा रही है। राज्य उपभोक्ता आयोग एकमात्र सदस्य बसंत कुमार गोस्वामी हैं, जो प्रभारी अध्यक्ष के रूप में कार्यरत हैं। सदस्य का कार्यकाल समाप्त होने की वजह से 14 जुलाई 2023 से कोरम के अभाव में सुनवाई बंद है। गौरतलब है कि एक नौ दो हज़ार बीस से आयोग में अध्यक्ष का पद खाली है। राज्य उपभोक्ता आयोग में अध्यक्ष के एक और सदस्य के चार पद स्वीकृत हैं। इसी तरह पाकुड़, रामगढ़, dumka, चतरा, पश्चिम सिंहभूम में जिला उपभोक्ता न्यायालय में अध्यक्ष और पश्चिम सिंहभूम को छोड़कर चार अन्य जिलों में सदस्य का पद खाली है। समय पर शिक्षकों की करे प्रोन्नति, शिक्षा सचिव। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों की समीक्षा बैठक की। इसमें माध्यमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा और मध्याह्न भोजन योजना की समीक्षा की गई। शिक्षा सचिव ने प्रारंभिक शिक्षकों की प्रोन्नति संबंधित मामलों पर अधिकारियों को निर्देश दिया कि अविलंब दी गई गाइडलाइन के अनुरूप शिक्षकों की प्रोन्नति दी जाए। प्रोन्नति में नियम का पालन किया जाए, इसमें किसी भी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने स्पष्ट किया कि समय पर प्रोन्नति नहीं होने से मामला कोर्ट में भी जा रहा है, जिससे विभाग को कई तरह की परेशानी हो रही है। जिन शिक्षकों की सेवा संपुष्ट नहीं हो पा रही है उसे जल्द से जल्द करें। शिक्षा सचिव ने नवनियुक्त शिक्षकों के वेतन भुगतान संबंधी प्रक्रिया पर भी चर्चा की। उन्होंने कहा कि अविलंब शिक्षकों के सर्टिफिकेट का सत्यापन करवाएं ताकि शिक्षकों को वेतन का भुगतान किया जा सके।